हलो नमस्कार मैं डॉपर नौल पटेल डर्मेटलोजी से हम है ट्रांस्प्रांट सर्जेन और अकलिक रागड़ छेतिस गड़ इस महाल में जैसे की कोर्ना वायरस लगभग लगभग मानग चली पूरे कंट्रीज में फैल गया है तो आपको मास सेनिटाइजर के पीशे होड म है लोगग को मास से चाहिए तो इस टॉपिक में आपको बताने वाला हूँ और यह जो मैं टॉपिक में बताने वाला हूँ यह चीजे मेरे द्वारा अलग से कोई बनाई हुई या कही होई बाते नहीं है केवल और केवल डबलो यहो के साइट्स में जो एक जैन्यू सहीं दिया हुआ है उसको मैं आप तक पहुचा रहा हूँ आप खुद से चाहें तो WHO के साइट्स पर जाके उनको देख सकते हैं पढ़ सकते हैं कई बार ऐसे होते हैं हमारे गाओ देहातों में या लोग ऐसे होते हैं जो इंगलिस समझ में नहीं आता है या हिंदी उसको अच्छे इसको डिस्पोस करना है तो इस वीडियो को सुरू से लेके आकरी तक देखें अगर आपको इन्फॉर्मेशन सही लगे तो आपके फ्रेंड सर्कल दोस फेमिली में जरूरी चीजों को सेयर करें आपको हो सकता है अच्छे अच्छी जानकारियां जरूरी नहीं लेगी आए सुरू करते हैं और मैं आपको यह बता रहा हूं कि मास कब पहना चाहिए कब उसका उप्योग करना चाहिए अगर आप हेल्दी हैं और मास का उप्योग कर रहे हैं तो आपको मास पहना है जो डबलो एचो बोल रहा है डबलो एचो के साइट को मैंने खोला है और डबल का केर कर रहे हैं जो कोरोना वाइरस COVID-19 कोरोना वाइरस जो 2019 में हुआ उसे suspected है दूसरा आपको मास्क तब पहना है जब आप खास रहे हैं चीक रहे हैं तीसरा है मास्क तभी effective है जब आप अपने हातों को frequently alcohol based sanitizer से या साबुन और पानी के साथ में अच्छे से आप धो रहे हैं अगर आप मास्क पहन रहे हैं तो मास्क को dispose करना चाहिए इसकी भी सही जानकारी आपको होनी चाहिए देखिए मास्क को पहने से नहीं होना चाहिए आपको पांस को जब यूज करें तो उसको बार-बार चुना नहीं है अगर आप हाथ को धोना है तो साबुन पानी से बार-बार और इलकोहल बेस निटाजर से धोते रहना चाहिए जब आपको अधिकतर जो मास मार्केट में मिल रहे हैं वो सिंगल यूज होते हैं तो उनको यूज करने के बाद में रिप्लेस करना चाहिए और सिंगल यूज वाले मास को दुबारा बार-बार यूज नहीं करना चाहिए मास को निकालने का सही तरीका क्या होता है मास को पीछे साइड से, फ्रंट साइड से नहीं चुना चाहिए आपको पीछे साइड में जो बांधने के होते हैं उधर साइड से चुना चाहिए और उसको आप Closed वाले Dust Bean में टाल देना चाहिए उसके बाद से फिर से आपको हाथ धो लेना चाहिए साबून पानी या एलकॉल बेस सेनी टाइजर से इसके अलावा क्या चीज़े हैं कि कुछ-कुछ और इन्फॉर्मिशन रहती हैं जिन चीज़ों को आप अगर चाहें तो WHO के साइट से उन जगहों पे जा करके आप अच्छे से पढ़ सकते हैं देख सकते हैं और अगर अधिक जानकारी चाहिए तो आप सरकारी अस्पतालों में जो लगे हुए नोटिस बोर्ड चीज़ें वहां से डॉक्टरों से फोन कर क् पूछ सकते हैं और किरिप्या अफ़ाहों को ना फैलाएं वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें शेयर करें और लोगों को शेयर जरूर करें तन्यवाद हमारी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए बेल आइकन को हिट करें